हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं Amazon App को, वो भी हमारे Windows 10 PC या फिर Laptop में। बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है। तो चलिए अपने वीडियो की ओर। तो सबसे पहले हम जाएंगे Google Chrome में, यहाँ पे अमेज़न टाइप करेंगे और हिट करेंगे एंटर की को हमारे कीबोर्ड के ऊपर। तो यहाँ पे पहली लिंक आएगी वो होगी अमेज़न। तो अमेज़न की पहली लिंक को ही हमें ओपन करना है। तो यहाँ पे अमेज़न की वेबसाइट हमें खुल जाएगी। तो इस वेबसाइट के ऊपर आने के बाद यहाँ पे हमें थ्री डॉट्स मिल जाएंगे। थ्री डॉट्स के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे सेव एंड शेयर के ऊपर हवर करना है, वहां पे जाना है। उसके बाद हमें क्रिएट अ शॉर्टकट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे क्रिएट अ शॉर्टकट मिलेगा, क्रिएट शॉर्टकट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप कोई भी नाम देख सकते हैं, मैं यहाँ पे अमेज़न देता हूँ, आप कोई भी नाम दे सकते हैं। यहाँ पे मेन I am P thing है open as a window, open as a window को सेलेक्ट करना है, इसे इस चेक मार्क को चेक करना है। उसके बाद क्रिएट शॉर्टकट के ऊपर क्लिक करना है। एक नया विंडो पॉपअप हो जाएगा। हमारा जो ऐप है वो इंस्टॉल हो चुका है। डेस्कटॉप में जाएंगे तो देखिए डेस्कटॉप के ऊपर अमेज़न आ चुका है। टास्क बार में भी Amazon App आ चुका है। स्टार्ट में जाएंगे तो ऐप्स लिस्ट में भी अमेज़न होगा। तो कहाँ से भी आप अमेज़न ओपन कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से कर लिया, इसे बड़ा कर लिया। तो देखिए यहाँ पे ये अमेज़न हमारे मशीन के ऊपर इंस्टॉल हो चुका है। तो मैं इसे क्लोज कर लूंगा। अगर आप चाहते हो इसे अनइंस्टॉल करना तो वो भी बहुत ही सिंपल है। इसे हम ओपन कर लेंगे, डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे अनइंस्टॉल अमेज़न आएगा। तो अनइंस्टॉल अमेज़न के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे also delete data from Chrome, इसे चेक नहीं करना है और रिमूव के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद ये बंद हो जाएगा, यहाँ से रिमूव हो जाएगा, अनइंस्टॉल हो जाएगा ये अमेज़न पूरी तरह से हमारे Windows 10 PC या फिर Laptop से। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।